लोग सभान का चुनाव शुरूर हुआ था और 16 मैं 2014 को चुनाव के रिजल्ट पोशित किये लिए कि लगवग इसी समय पर 2019 में लोग सभान का चुनाव होने वादा है और पिछले साड़े चार साल से हम बांग सेथ के रोग सारे देजबर में बांग सेथ संगटन के बारा देजबर में जो परिवर्तन यात्राएं निकाली गई उस परिवर्तन यात्राओं के बारा हमने ओबी सी की जाती आधर की गिंती का मुद्दा सारे देजबर में उचाला सारे देजवर में इसकी हमने चर्चा कराई और इस चर्चा की वज़े से जो ब्रामनों के दोरा और इसस के दोरा एक OBC के आदमी को जिसका नाम नर्ज दमदी है उसको उन लोगों ने नॉमिनेट किया है ज़िए प्रामनिस्टर उस प्रामनिस्टर के दोरा ओवीशी के लोगों के विरोद में साड़े चार साथ कर काम करते है साड़े चार साथ तर OBC के विरोद में जो काम चलता रहा उसमें एक बड़ा मुद्दा है OBC की जाती आदर गिंती का उसके विरोद में भारती जनता पार्टी की सरकार ने साड़े चार साल तर काम किया कॉंग्रेस के लोगों में भी OBC की जाती हैं अदर गिंती का काम होने ने दिया अब 2019 का समय आ रहा है और अठा में वो मिनिस्टर के द्वारा OBC की जाती हादर गिंती का मुद्दा उसला गया और ये कहा गया कि 2021 में OBC की जाती हादर गिंती की जाएगी 2021 में OBC की जाती हादर गिंती की जाएगी इसका अर्थ क्या है इसका एक अर्थ ये है कि 2018 में गिंती नहीं होगी 2014 में हो सकती थी 2017 में हो सकती थी 2018 में हो सकती थी अभी भी आचार स्वेंता चुनाव आयोग ने लगाई नहीं है अगर सरकार चाहे आज दिन में 2011 में गिंती की गए थी तो आज भी आज दिन में सारे देश में गिंती की जा सकती है अगर सरकार निर्णे ले तो जन्वरी एड तक आज दिन में गोशित नहीं होगी अभी भी गिंती हो सकती है मगर उनको गिंती करना नहीं है और यह आजवासन नरिद्र मोदी के द्वारा देने के वज़ा यह होम dürश्य के द्वारा आजवासन दिया गै जो कि नरीद्र मोदी के वादे पर लोगों का बिर्कुल विश्वास नहीं रहा ये एक वज़े हो सकती है कि ये प्रधानमंत्री जो बोलता है वो एक जुनला होता है ये जुनले बाद प्रधानमंत्री है और जब ये प्रधानमंत्री नहीं गनाता तो उस समय सोचल मेडिया में बहुत चर्चा चली थी कि अगर सोचल मेडिया में फेकू शब्द लिखो तो नेर्जर मोडी का नामाथ था फेकू बरबर नेर्जर मोडी तो यह फेकता बहुत था और साड़ी चांग साज में लोगों को मान्ग हो गया है कि ये ठेकने वाला आदमी है ये जुगरे राजा आदमी है तो अगर इसके ज़ारा 21 में जाती आधार गिंती की बाद कहीं जाए तो लोग कहें ये भी जुम्रा है इस पर कोई यकिन करेगा इसलिए ये वादा उन्होंने राजनाद सिंग जो हो मिनिस्टर है उसके राजिवा दूसरी बात हम लोगों को समझना है वो ये है कि 2021 में ही गिंती क्यों जब केश अंदर से करने केश अंदर से कर आए मैं जो हेदराबाब गये था तो हेद्राबाद के तेलंगरा के लोगों में मुझे बताया कि केश अग्र सेकर डाउने 24 गंटे तेलंगरा की दिंटी करवादी दासथाम जी करावाद है ना दासथाम जी हमारे स्केनियर मोस्ट एक्विस्ट है हाँ 25 में 24 गंटे करावादी चोटा स्केट है 10 जीले करता और भी महान आदमी 10 जीले के 30 जीले बना दिया महान आदमी है तो उसने जब बना था तो 10 जीले थे 10 जीलों के 30 बना दिया हक्रावत तो 20 जबने उसने इसने जिन्ती करवादे तो सरकार के पास बहुत साधन संसादन होते हैं मैंन पावर होता है पैसे होते हैं रेसोरसिस होते हैं वो जाहे तो 25 जबने करवा सकते हैं और किया इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं समझा रहा हूं कि यह जो जिन्ती करने का मामला है यह करवाया जा सकता था मगर यह उन्होंने 21 में करने की बाद कर रहे हैं क्योंकि 19 में चुना हो जाएगा और 21 में अगर गैपोर प्लास के लोगों को वादा किया जाए कि हम वब है सिन्की जाति आधार गिंदी करेंगे रहे हैं बाहत है और मिल गया गिम्धवर प्रणाहीं चाहई कोई ज़रुरत है नहीं है और एक पात साल होने के बाद कोई हमें वोड़ देने मादा है नहीं है इसलिए गिंती करने का कोई ज़रुरत नहीं है और अगर कर भी लिया तो सोचिवो एकनोमिक सर्वे करेगा और सोचिवो एकनोमिक सर्वे करेगा उस तो बनेगा इस दोखा दरी करेगा तो इसलिए ये सब दोखा दरी करने का मामदा है ये गिंती करने का मामदा नहीं है इसे सही तरिकेसे समझने की जुरुत है इसे सही तहीं कि इसे जानने की जरूरत है और ये जाना समझना इसलिए जरूरी है आप लोग जो देश्भास से यहां आए है आप जान लो और अपने अपने गाँ में अपने अपने तसीर में अपने अपने जीरे में जाकर इस वात का पचार करो कि ये सब्धोका भी करने का मामला है ये जाती आधार गिंती करने का मामला नहीं है क्योंकि जाती आधार गिंती तो उन लोगों के लिए जान लिवा मामला है ये उनके लिए जान लिवा मामला है क्योंकि अगर जाती आधार गिंती करते हैं तो समय कुर्प से फाइदा किसको हुआ संप्ती का संग्रहन इसके नाम पर हुआ उक्ता हो जाएगा और यह डाइटा वे t curios जाएगा tiempo बहुत ब्ला संक्त उनके सामने प्रृट हो जाएगा तो अपने ही लोगों के सामने संक्ट करा करने का काम यो लोग करेंगे ऐसा भो नहीं सकता इसलिए ये काम वो कर नहीं सकते और जो काम वो कर नहीं सकते उसमर यकिन करने की जरूरत नहीं है यकिन करने की आउशकता नहीं है और इसलिए ये बाते आप लोगों को समढ़ाई जा रही है दूसरी एक बात और मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ उसे लिए समझने की जुरूरत है आज के सप्र में दो दो पुर्नकारी कारे करता है ये गलगवग पश्शिस साथ से 25 साथ से माननी अकशर जी जो शायद बिहार के है घुरूरत बिजीक कुमार ब्रेल्डी है और आज़वदेश से है उन्होंने आरिसस में काम किया और आरिसस का उन्होंने त्याग कर दिया और त्याग करके वो आई और उनों ने अपना तजरबा अपना अलभो आगा शेयर किया और उनों लोगों को समज्दाने की कोशिश की कि यह जो आज़िस के लोग है ए राफ्टवाद के चोले में जो चोला पहना हुआ है राफ्टवाद का यह बहुत फकर्नाग लोग है अब इस कतरनाक लोगों से हम लोगों को सावधान रहना चाहिए ये बाद भी सारे देज़ बर में आप लोगों के द्वारा परचार में राया जाना चाहिए और परचार में लागत के लोगों को संग्याया जाना चाहिए मगर मैं आप लोगों को एक बाद कहना चाहता हूँ यह जो ब्रामनों की समाधी विवस्ता है यह उनका अपना एक संगटन है उस संगटन में ब्रामन एक वर्न है और यह ब्रामन जो है एक वर्न के आधाल पर समस्त ब्रामनों का एक संगटन है एक RSS का संगटन है, एक ब्रामन नाम का संगटन है, जो मेरी अपनी संदारी है, ब्रामन नाम का यो संगटन है, वो RSS से भी बड़ा संगटन है। कि नाग पर अगर मक्खी बैठ जाए, ऐसा ब्रामन जो नाग पर बैठी हुई मक्खी उलाने राइक नहीं है, वो भी आपके विरोज में शर्यंत्र में सामिछ रहता है। ब्रामनों का एक संगटन है, उसमें और ब्रामनों के संगटन हो सकते हैं। मगर ब्रामन अगर अकेरा में काम कर रहा है, तो वो अकेरा भी आपके विरोज में ही काम में रगा हुआ है। यह वात हम लोगों को समझना होगा। इसलिए मैं जाजा अधर ब्रामन चंद्र का उपियो करता हूँ, आरिसस का कम करता हूँ। क्योंकि रसर ब्रामन चंद्र करता है, ब्रामनो के बारे में अगर आप जाजड़त हो जागे तो रसर तो नोगों cst बारे में आप लोगों को जहनकार इसलिए हो सकती है। अगर लोग ब्रामनों के बारे में जाज़त हो जाएंगे तो आरेसस के बारे में अगर आप जाज़त हो जाएंगे जाज़त हो दो आप आरेसस में कि भाट जाएंगे तो यह जो बात हम लोगों का परकेस समझने की ज़रूरत है कि यदि आप ब्रामन के बारे में जाज़त हो जाओ तो आप आरेसससा सक्ते आप ब्रामनों के किसी भी संगटन निला नहीं सकते हैं आरेसेस एक ब्रामनों का संगटन है मगर आरेसेस के अलावा जो ब्रामन है वो इंडिविडियल लेवल पर व्यक्तिवत रूप से परस्नल वो भी और विरोग में ही कारिय रख लेता है इसलिए हमको उसके गतिरियों क वेखे हमारे में बी जानना समझना बहुत ज़्यदा धरूरी होता है कुछ लोगों की एसी राय रहती है उसलों पर वाटे रहता है कि सभी के सभी ब्रामन बुड़े नहीं होते हैं मेरा ऐसा माना है ब्रामन होना ही गुरा है यह अगर आप हसोगे तो जो मैं कर रहा हूं ह उस-то गंविता से नहीं जोदे हैं. हसोगे वहाहाँ करके उडामंना कि इतना फमार नहीं है. मैं करता हूँ इंसान होना जरूरी है, ब्रामन होना जरूरी नहीं है. इंसान होना जरूरी है, ब्रामन होना जरूरी नहीं है. तो incarnate Kinagini semosi are in Australia, जो करता हो समार वादी है कोई सामयवादी है सरोदयवादी है रांधीवादी है गुरा नहीं है अच्छा है मैं रामन होना ही अहीं पर योग कि जब आप रामन होते हैं तो फिर उसके नीचे शत्री होता है, फिर उसके नीचे वहिश्य होता है, फिर उसके नीचे शद्र होता है, फिर उसके नीचे गोर तमाम लोग होते हैं, जब आग ग्रामन को ग्रामन मान लेते हैं, तो उच नीच की विवस्ता को मान लेते हैं, और तो हमको उच नीच की वि तो मैं तो पता नहीं कुन सी पद्वी उसको देगे तो मैं तो ब्राह्मनों को शिफारश कर रहा हूं कि वामन मैं स्वाम को शंकराचारी बनाए जाना चाहिए हम तो हमारे पास होता तो हम और कुछ भी बनाते तो मैं टेसाई लोग कर रहा था तो मैं ने कहा कि अगर ब्राह्मन मुभिए स्वार चाहड़े बनाने के लिए जैसे आप पर हे तुम्हें शंकराचारी बनने के और नहीं कर दो वह हुर। उनके चेरे पर सवाल स्वाल को अधो तो मैंने उस सवाल का भी जवाब दिया जो किज़ए पर दिक रहा है क्योंकि जब आप इसी कोई मुद्धा रुठा तो चेरे पर सवाल दिख्टा था ने जवाब दिखने लिए इस संकरा चारी दन्य के लिए क्यों कैर नहीं हो क्योंकि शंक्राव चाहिए रन्य का मत्तव है उच नीच को मानने ता देए शंक्राव चाहिए वेर को प्रमान मानते हैं और वेर जो है वर्ण व्यवस्ता को मानते हैं मोरन व्यवस्का की वज़य से जाती व्यवस्ता पैदा हुँ DR. सुद्रभ को OBC के उपफडी थ seul पा गया अब इतना ही नहीं तो उम्म हिना उनको गार बनाया गया गुना गया इस सारा के इसारा वगु के वैस्टा उसके वैशलीय सर्टा मातना चाहया लिए लिए दृलना करें कि रीएट को मानेता देना होगा वर संद्रभ में तो मांता हिए नहीं तरुदर्भ है इसलिए हम लोग ब्रामन के रेफरेंस में संददों में बात करते हैं मैं ब्रामन जाती का विरोदी नहीं हूँ ब्रामन लोग डियने के अनुसार विदेशी है तो मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा कुछते रहते हैं कि आप ब्रामनों के विरोद में क्यों हो तो मैंने कहा मैं तुम्हारे सवाल का जवाब देता हूं तो पहले मेरे एक छोटे सवाल का जवाब दो कि गांधी जी अंग्रेजों के विरोद में क्यों थे ताकि अंग्रेज तो मिदेशी थे इसलिए विरोदी तो आप कैसे कह रहे हैं तो लोग मुझे पूछते हैं या ब्रामन का विरोध क्यों क्यों करते हैं ब्रामन जातित अविरोध नहीं करता हूँ, ब्रामन का डियनी विदेशी है, वो विदेशी है, भारत पर उनको राल करने का अधिकार नहीं है, अगर मैंने यह अवियान नहीं चलाया होता। नहीं कहा, और मैं धन्यवाद नहीं कहा, कोई ब्रात नहीं है, सोचल दर्फ यह थैंक लिए थैंक लिए स्काम है, और उसने मेरा थैंकिव नहीं कहा होता, ठीक है, मेरी वज़े से अधिको प्रधान मंत्री बनाने की बड़ी वज़े पांता हूँ, कि सारे देवर में ओभी स गोवी सी को बादान जिन्ती का हम ले बहुत बड़ा अधियान चुरकत दिया था, इस अधियान को कौंटर करने के लिए, ब्रह्मनों को आर अधियान को एक गोवी सी के आणनी को देश का प्रधान नंत्री नहीं आपडा, एक आर्मी तदान नंत्री बनाया, और बाहान प बोदी को भी एने मनमों सिख गयर्मामन नरिंद्रवोदी गयर्मामन वो यह हमारी वज़े से उन्हें लोगों को यह करना हूँ साथ्यों यह बाते मैं इसलिए बता रहा हो क्योंकि आपको यह समझना होगा कि हम जो देश भर में अभ्यान चला रहे हैं उसका इस देश्परनियन करने वारे लोगों के भरनाश्य पर परनाम हो रहा है उनको हमारा कौणियन सोन करता है हमारा नो देना परता है इतना हमारा प्रहाओ बल गया है अगर हम आँ इसी तरद से काम को और जङ़जा पेजी से बहाने का काम करो तो आने वाले दस साल में ईज़ ब्रामनों का मामला है मैं आपको एफिडियेट पर और कह सकता हमाू ursborough जिस नासे बाते हमांग को कह रहो हैं वो बाते उसको हमसी देड़ सकते हैं का मामला रभा रभा कर सकते हैं दस साल जैसी बाते आपको कहीं जाती हैं अमल करो तो दस साल में आपको कहीं तो इसको समझने के लिए आप लोगों को चाहिकिना ज़रूरी है इसके लिए मैं प्रेक करता हूँ झाल करत अव झाल आप झाल